नमस्ते दोस्तों, प्रस्तुत है मछुआरे उपन्यास का दूसरा भाग। जैसे कि मैंने पहले बताया है कि मछुआरे उपन्यास पहले मलयालम में लिखा गया था और इसको तीस भाषाओं में अनुवाद किया गया था। एक भाषा उसमें हिंदी भी थी। मलयालम में इसका नाम है चेम्मीन, हिंदी में मछुआरे। प्रस्तुत है इसका दूसरा भाग। दूसरे दिन करुतम्मा घर से बाहर नहीं निकली। परीकुटी के डेरे में उस दिन काम की भीड़ थी। ढेर लगाकर रखी हुई मछलियों को बोरों में भरने के लिए पूरब से औरतें आई हुई थी। जब करुतम्मा अकेली बिना काम के बैठी, तब उसके मन में एक विचार बिजली की तरह कौंध गया। क्या परीकुटी उन औरतों की छाती की ओर भी नज़र गड़ाकर देखता होगा? दोपहर को समुद्र में गई हुई सब नावें लौटकर किनारे पर लग गई। चक्की टोकरी लेकर समुद्र तट की ओर चली गई। चलते समय उसने करुतम्मा को फिर सावधान किया, बिटिया, मैंने जो जो कहा है सब याद रखना। करुतम्मा को मालूम था कि क्या क्या याद रखना है। थोड़ी देर के बाद चेम्पन घर आया। करुतम्मा ने भात परोस दिया। आज चेम्पन ने बेटी को जरा गौर से देखा, जैसा इसके पहले कभी नहीं किया था। वह तो रोज ही उसे देखता था, लेकिन आज उस तरह देखने का क्या मतलब था? करुतम्मा डर गई कि बाप को भी कहीं उसका रहस्य मालूम तो नहीं हो गया है। लेकिन यदि मालूम हो भी गया होता तो वह ज़रूर गुस्सा दिखाता। उसके भाव में गुस्सा नहीं था। चक्की ने पिछली रात को उसे याद दिलाया था कि घर में बेटी ब्याही जाने लायक हो गई है। चेम्पन ने जब से होश संभाला था तब से अपनी नाव और जाल खरीदने की ही कोशिश में रहा है। अब एक और मुख्य बात की ओर उसका ध्यान खींचा गया है। बेटी अब युवती हो गई है। चक्की ने कहा था कि कोई विधर्मी उसे पथभ्रष्ट कर सकता है। यही सब याद करके चेम्पन ने बेटी को ध्यान से देखा था। वह आज भी दूसरे की नाव में काम करके अपना हिस्सा कमा लाता था। शुरू में वह नाव में डांट चलाने का काम करता था। अब वह पतवार चालक का काम करता है। उसके जीवन का एक निश्चित उद्देश्य था। अपनी कमाई का एक पैसा भी वह फिजूल खर्च नहीं करता था। अब तक उसने कुछ जमा भी कर लिया था, लेकिन नाव और जाल खरीदने के लिए वह काफ़ी नहीं था। लड़की युवती हो गई है, उससे गलती भी हो सकती है। चक्की ने जो कहा है सो ठीक ही कहा है। उसका डर बिना कारण नहीं था। नाव और जाल खरीदना चाहिए या बेटी की शादी करनी चाहिए, यह अब सोचने का विषय हो गया। चेम्पन ने भी बेटी से कुछ कहना ज़रूरी समझा। बिटिया, तुझे अपनी मर्यादा की रक्षा करनी है, बाप ने भी कह ही दिया।
करुतम्मा ने कोई जवाब नहीं दिया। चेम्पन ने भी जवाब की प्रतीक्षा नहीं की। शाम को मजदूरों को भेज देने के बाद परिकुटी नाव के तख्ते पर जा बैठा था। आज भी शायद वह करुतम्मा की राह देखता होगा। चेम्पन परिकुटी के पास पहुंचा। करुतुम्मा ने दोनों को बहुत देर तक बातें करते देखा। वे किस विषय पर बातें करते होंगे, इसका उसने अंदाजा लगाया। उसको लगा कि उसका बाप परी से कर्ज मांगता होगा। उस रात को पति पत्नी ने बहुत देर तक आपस में गुप्त रूप से बातें की। वे क्या बातें कर रहे थे, यह जानने की करुतम्मा की बड़ी इच्छा हुई। परी ने उस दिन भी गाना गाया। अपनी टूटी झोपड़ी के अंदर चुपचाप लेटी हुई करुतम्मा ने उसे सुना। उसे परी से अब तक एक ही बात कहनी थी कि वह उसकी छाती की ओर नज़र गड़ाकर न देखे। अब उसे एक और बात कहनी है कि वह गाना भी न गावे। दो दिन पहले तक वह एक तितली की भांति सोल्लास दौड़ती फिरती थी, लेकिन दो ही दिन में उसमें कैसा परिवर्तन हो गया। बैठकर सोचने के लिए कोई बात मिल गई। वह अब अपने को पहचानने लगी है। क्या वह जीवन को गंभीर बनाने वाली बात नहीं थी? वह अपने को जांचने लगी। एक एक कदम सोच विचार कर आगे रखना था। पहले की तरह स्वच्छंदता पूर्वक दौड़ती फिरना अब सभ्य नहीं था। एक मर्द ने उसकी छाती की ओर देखा है और वह बच्ची से अब एक स्त्री हो गई है। तीसरे दिन परिकुटी का गाना नहीं सुनाई पड़ा। उस दिन भी चांदनी फैलकर मन को लुभा रही थी। समुद्र का एक रहस्यपूर्ण गीत नारियल के पत्तों में हिलोरे लेता हुआ पूरब की ओर फैल रहा था। अब जब परिकुटी गा नहीं रहा था, करुतम्मा के कान उसका गाना सुनने के लिए व्यग्र हो उठे। क्या वह आगे गाएगा ही नहीं? रात का खाना खाने के बाद चेम्पन कहीं बाहर चला गया। चक्की सोई नहीं। करुतम्मा ने कारण पूछा। माँ ने बेटी से सो जाने को कहा। लेटे लेटे करुतम्मा की आंखें लग गई। एकाएक वह जाग उठी। कोई पूछ रहा था, करुतम्मा अभी सोई नहीं है? आवाज़ में सिर्फ उसी की पहचान में आने वाला जो कंपन था, उससे करुतम्मा ने आदमी को पहचान लिया। वह परिकुटी था। चक्की ने जवाब दिया, वह सो गई है। चक्की की आवाज़ में जो एक संकोच था, सो भी करुतम्मा ने समझ लिया। उसका सारा शरीर पसीने से तर हो गया। उसने उठकर टूटी दीवार की दरार से बाहर झांका। परिकुटी और चेम्पन दोनों मिलकर एक बाहरी बोझ उठाकर भीतर रख रहे थे। एक नहीं, दो नहीं, छह सात भरे हुए बोरे थे। उसमें सब में सूखी मछलियां थीं। करुतम्मा का कलेजा धक धक करने लगा, मानो फट जाएगा। बाहर आंगन में चक्की, परिकुटी और चेम्पन तीनों आपस में धीरे धीरे बातें कर रहे थे। दूसरे दिन करुतम्मा ने माँ से उन बोरों के बारे में पूछा। चक्की ने जरा छल के साथ जवाब दिया, छोटे मोतलाली ने ला कर रखे हैं। करुतम्मा ने पूछा, अपने यहाँ क्या वह नहीं रख सकता था?
इधर रखन में तुझे क्या ऐतराज है? चक्की ने पूछा। कुछ क्षण के बाद उसने कड़क कर आगे कहा, इस तरह पूछताछ करने के लिए वह तेरा कौन है री? तू अपने को संभाल कर रख, समझी? करुतम्मा का बहुत कुछ कहने का मन था। परिकुट्टी उसका कोई नहीं था, लेकिन क्या वह चोरी नहीं थी? उसका मतलब था परिकुट्टी का कर्जदार बन जाना। बाप ने मर्यादा की रक्षा करने की चेतावनी दी है, लेकिन इस तरह के काम से उसका कर्जदार बन जाए तो? पर करुतम्मा ने कुछ कहा नहीं। दूसरे दिन उन सूखी मछलियों की बिक्री हो गई। उसके बाद के दिन समुद्र में मछुआरों को बड़ी आमदनी हुई। चेम्पन की नाव किनारे पर एक बार ढेर लगाकर दोबारा गई। चक्की माल बेचने पूरब गई थी। पंचमी भी घर पर नहीं थी। करुतम्मा अकेली थी। परिकुटी आया। करुतम्मा दौड़कर भीतर चली गई। परिकुटी बिना कुछ बोले ही थोड़ी देर बाहर खड़ा रहा। उसे भी संकोच हो रहा था। उसका मुंह और कंठ सूख गया था। उसने इतना ही कहा, नाव और जाल खरीदने के लिए रुपए दे दिए हैं। कोई जवाब नहीं। परी ने आगे कहा, अब मुझे व्यापार के लिए मछली मिलेगी न? दाम दूंगा। अच्छा दाम दोगे तो ले सकोगे। यही जवाब मिलना चाहिए था। यही जवाब करुतम्मा ने पहली बार दिया था, पर इस बार उसने कोई जवाब नहीं दिया। उस दिन इस तरह की बातचीत के सिलसिले में दोनों खूब जोर से हंसे थे। परी ने सोचा भी होगा कि वह हंसी फिर दोहराई जाएगी, लेकिन आज ऐसा नहीं हुआ। करुतम्मा एकदम चुप थी। परी ने पूछा, करुतम्मा तुम बोलती क्यों नहीं हो? क्या मुझसे कुट्टी कर ली है? परी को लगा कि वह भीतर ही भीतर रो रही है। उसने पूछा, रो रही हो करुतम्मा? उसने आगे कहा, मेरा आना पसंद नहीं है तो मैं जाता हूँ। इसका भी कोई जवाब नहीं मिला। तब रुंधे हुए कंठ से परिकुटी ने पूछा, क्या मैं जाऊं करुतम्मा? मोतलाली, तुम एक विधर्मी हो, करुतम्मा ने जवाब दिया, मानो परी का आखिरी सवाल उसके हृदय में कहीं लग गया हो। परिकुटी की समझ में बात नहीं आई। उसने पूछा, इससे क्या? इसका कोई जवाब नहीं था। करुतम्मा के मन में भी यह सवाल उठा, विधर्मी है तो क्या? झट से उसके मुंह से एक वाक्य निकला, डेरे पर काम करने के लिए आने वाली मजदूरनियों की छाती की ओर जाकर नजर लगाओ। परी को लगा कि करुतम्मा ने उस पर भारी आरोप लगाया है। उसको लगा कि करुतम्मा सोचती है कि काम के लिए आने वाली मजदूरनियों के साथ उसका अनुचित संबंध है और इसीलिए वह नाराज है। उसकी समझ में नहीं आया कि वह कैसे अपनी निर्दोषिता का प्रमाण दे। उसने किसी को भी उस नज़र से नहीं देखा था। उसने सच्चाई से कहा, अल्लाह की कसम, मैंने किसी को भी उस नज़र से नहीं देखा है।
परिकुट्टी अच्छा आदमी है, यह साबित हो जाता तो करुतम्मा को बड़ी खुशी होती, इसमें कोई संदेह नहीं था। लेकिन वह अपने लिए परिकुट्टी से यह नहीं चाहती थी कि वह दूसरी औरतों को न देखे। वह क्या चाहती थी यह वह उसे कैसे कहे, वह खुद नहीं जानती थी। उसे कैसा जीवन बिताना है ये भारी तत्व ज्ञान सारा का सारा सुनाना पड़ेगा और ये काम उससे नहीं होगा। इतनी हिम्मत उसमें नहीं थी। निस्तब्धता में काफ़ी समय बीत गया। किसी ने कुछ नहीं कहा। उस चुप्पी की अवधि बढ़ जाएगी मानो इसी डर से करुतम्मा ने कहा, अम्मा अब आएगी। इससे क्या? डर कर उसने कहा, बाप रे बाप, ये गलत है, ये अपराध है। तुम भीतर हो, मैं बाहर हूँ, फिर क्या? यह भी उसे समझना होगा। कैसे कहना शुरू करती तो कितना कहना पड़ता। परी ने पूछा, करुतम्मा तुम मुझसे प्रेम नहीं करती? करुतम्मा ने झट से जवाब दिया, करती हूँ। परीकुट्टी ने आवेश के साथ पूछा, तब तुम बाहर क्यों नहीं आती? मैं नहीं आती, हंसाऊंगा नहीं, जरा देखकर चला जाऊंगा। निस्सहाय भाव से करुतम्मा ने इतना ही कहा, नहीं नहीं, बाप रे बाप, तो मैं जाता हूँ। जवाब के तौर पर भीतर से आवाज़ आई, मैं सदा सर्वदा प्रेम करती रहूँगी। इससे बढ़कर कौन सी प्रतिज्ञा चाहिए थी? परी वहाँ से चला गया। उसके चले जाने पर करुतम्मा को लगा कि जो कहना चाहिए था सो तो कहा नहीं, और जो नहीं कहना चाहिए था वही कह दिया। उस रात को करुतम्मा ने माँ बाप दोनों को रोशनी जलाकर रुपया गिनकर रखते देखा। अब भी रुपया कम था तो भी चैम्पन को तसल्ली थी। उसने कहा, ओसे पिया किसी और गला काटने वाले के पल्ले पड़े बिना ही इतना तो हो गया। चक्की ने भी सहमति प्रकट की। मछुआरों को धोखा देने के लिए जेब में रुपए डालकर घूमने वालों से रुपया लिया होता तो तब तो न नाव रहेगी न जाल, न लगाया हुआ रुपया ही मिलेगा। ओसेप और गोविंदन हाल में भी पूछ रहे थे कि कर्जा चाहिए क्या? चैम्पन ने जवाब में ना कह दिया था। उनसे लेने पर कर्जा कभी चूकता ही नहीं। इतना ही नहीं, नाव और जाल भी जल्दी ही उन्हीं का हो जाता। गरीब मछुआरों के साथ ऐसा ही होता आया है। अभी रुपया कम है तो उसका क्या उपाय है? चेम्पन ने कहा, छोटा मोतलाली ही बाकी रुपया क्यों नहीं दे देता? जीवन में पहली बार करुतम्मा के मन में माँ बाप के प्रति घृणा उत्पन्न हुई। माँ ने इस प्रस्ताव का विरोध क्यों नहीं किया? इस विचार ने उसे और भी परेशान कर दिया। परी के घर में इसके बाद मछली सुखा सुखा कर बोरों में भरने का काम बड़ी तेजी से होने लगा। इसका रहस्य करुतम्मा को मालूम था। थोड़े ही दिनों में वह काफ़ी होशियार हो गई थी। जीवन में अभिवृद्धि लाने वाले परिवर्तन की खुशी में चक्की ने करुतम्मा से कहा, बेटी, हमारी नाव और जाल के आने का समय आ गया। करुतम्मा ने कुछ नहीं कहा। उस खुशी में वह भागीदार नहीं हो सकी। उसकी ऐसी ही प्रतिक्रिया थी। चक्की ने कहा, समुद्र माता ने कृपा की है।
करुतम्मा के मन में जो गुस्सा भरा था वह प्रकट हो गया। उसने कहा, लोगों को धोखा देने से समुद्र माता नाराज नहीं होंगी क्या? चक्की ने करुतम्मा की ओर गौर से देखा। करुतम्मा विचलित नहीं हुई। उसे और भी पूछना था। उस बेचारे को धोखा देकर नाव और जाल नहीं लाना चाहिए अम्मा, यह तो अन्याय है। क्या कह रही है री कि धोखा दिया है? करुतम्मा ने हिम्मत के साथ कहा। हाँ, किसने? करुतम्मा की चुप्पी ही इसका जवाब था। चक्की ने कहा, ओसेप से कर्जा लिया जाता तो नाव और जाल उसी के हो जाते। नहीं अम्मा, ओसेप को सिर्फ सूद के साथ उसका रुपया लौटा देना पड़ता। यह नहीं लौटाना है क्या? करुतम्मा ने चक्की से सीधे ढंग से पूछा। यह यह लौटाने के लिए लिया गया है क्या? चक्की ने कहा कि परी से सूखी मछली लेने में कोई धोखेबाजी नहीं थी। चैम्पन ने तो सिर्फ पूछा था, जोर नहीं दिया था, झूठ भी नहीं बोला था, न धोखा ही दिया था। उसका रुपया ज़रूर लौटाया जाएगा। करुतम्मा ने पूछा, आधी रात के समय बोरे उठाकर रखे जाते हैं, यह लौटा देने के लिए है? ऐसा है तो दिन के समय लाने में क्या हर्ज था? ऐसे ही कामों से समुद्र में तूफान उठता है। करुतम्मा की अंतिम बात जरा ज़्यादा हो गई। चक्की को गुस्सा आ गया। उसने पूछा, तू क्या चाहती है री? तेरे बाप ने चोरी की है? करुतम्मा चुप रही। माँ के अधिकारपूर्ण स्वर में चक्की ने आगे कहा, वह विधर्मी छोकरा तेरा कौन है री? तुझे क्यों इतना दर्द हो रहा है? करुतम्मा कहना चाहती थी कि वह उसका कोई नहीं है, लेकिन उसके मुंह से कोई शब्द नहीं निकला। उसे लगा कि वह क्यों कहे कि परी उसका कोई नहीं है। क्या सचमुच वह उसका कोई नहीं है? उस समय उसे लगा कि परी वास्तव में उसका सब कुछ है। चक्की ने अपना सवाल दोहराते हुए कहा, बाप रे बाप, लगता है कि लड़की समुद्र तट का सर्वनाश कर बैठेगी। करुतम्मा ने दृढ़ता के साथ माँ का विरोध किया, मैं अपनी मर्यादा छोड़ने वाली नहीं हूँ। फिर तुझे उसके लिए क्यों इतना दर्द होता है? इस हिसाब से तो उसे यहाँ से अपना डेरा डंडा सब उठाकर चल देना होगा। चक्की ने बेटी को फटकार कर खूब डांटा। करुतम्मा चुपचाप सुनती रही। उसे जरा भी नहीं आखरा। चक्की उसी तरह बोलती गई। जब उसकी डांट फटकार सीमा पार करने लगी, तब करुतम्मा ने माँ से पूछा, क्या उसने बप्पा पर विश्वास करके ही पैसा दिया है? नहीं तो फिर किस पर? एकाएक चक्की को याद आया कि करुतम्मा ने उससे रुपया मांगा था और शायद वही बात याद करके वह पूछ रही है। उसने झल्ला कर कहा, क्या तेरे मांगने से दिया है? करुतम्मा यह नहीं कह सकती थी कि उसी के मांगने से परी ने रुपया दिया है, लेकिन वह जानती थी कि परी उसे प्यार करता है। उसने कहा, मुझसे कुछ मत कहलवाओ अम्मा। हूँ ऊँ, क्या कहलवाना है परी? जरा रुक कर चक्की ने फिर कहा, तू यही कहना चाहती है कि मैं ही उसके पास नाचती हुई दौड़ी गई थी रुपया मांगने के लिए। अम्मा, मुझे इतना उपदेश देकर उससे रुपया क्यों लिया? अब उसका कर्जदार होकर आगे कुछ कहने में वह असमर्थ हो गई। उसका गला रुंध गया। चक्की का भी दिमाग जरा ठिकाने आ गया। करुतम्मा के कथन में तथ्य था। थोड़ी देर के लिए चक्की को भी बुरा लगा। उसे लगा कि कुछ गलती हो गई है और खतरे की ओर कदम बढ़ा दिया गया है। उसने पूछा, क्या है बेटी, क्या हो गया? करुतम्मा रोती रही। क्या वह यहाँ आया था बिटिया? करुतम्मा ने एक भारी झूठ बोल दिया, नहीं। तब क्या है बिटिया? अगर आवे तो मुझे क्या करना चाहिए अम्मा? चक्की ने अपने को निरपराध साबित करना चाहा। उसका तर्क था कि ये नहीं सोचा गया था। परी से सहायता मांगी और उसने सहायता दी। लौटाने के ख्याल से ही उससे रुपया लिया गया है। तो भी करुतम्मा का डर ठीक था। परी बदचलन नहीं था, इसका चक्की को पूरा भरोसा था। फिर भी उसकी उम्र तो कम ही थी। चक्की का मन एकाएक अशांत हो गया। उस समय उसे लगा कि परी से रुपया नहीं लिया गया होता तो अच्छा होता, लेकिन चेम्पन को यह सब कहाँ मालूम था। उस दिन भी करुतम्मा की शादी की बात को लेकर चक्की ने पति को तंग किया। उसने जोर देकर कहा कि वेलायुधन से बातें करके देखना चाहिए, पहले यही काम होना चाहिए। नाव और जाल लेने के बारे में बाद में सोचना ठीक होगा। लेकिन चैंपन उसके लिए तैयार नहीं था। उससे सब कुछ खोलकर कैसे कहे? उसने गुस्सा प्रकट करते हुए कहा, अब तक तुम्हारे जाल और नाव के लिए पैसा इकट्ठा करने के विचार से मैं टोकरियां भर भर कर बेचने जाया करती थी। आगे इस आमदनी की आशा मत रखना। चेम्पन ने अलक्ष्य भाव से चक्की की ओर देखकर कहा, बिना सोचे विचारे ही तू क्या बोल रही है? चक्की ने चिढ़कर कहा, मैं ठीक ही बोल रही हूँ। क्या? मुझे अपनी बेटी की रक्षा करनी है। माने? उसकी अब उम्र हो गई है, उसे घर पर अकेले छोड़कर कहीं जाने का मेरा मन नहीं है, नहीं तो बेटी की शादी करा दो। चेम्पन चुप रहा। मानो उसकी समझ में बात आ गई। चक्की बेचने जाने का काम नहीं करेगी तो बड़ा घाटा होगा, ये निश्चित था। उसने पूछा, क्यों री, कोई गड़बड़ी हो गई है? नहीं, लेकिन हो जाए तो? सावधान रहने की ज़रूरत तो थी ही, लेकिन चैंपन का पूरा विश्वास था कि करुतम्मा सुशील है, उच्छृंखल नहीं है। अकेली रह जाने पर भी वह कोई गलती नहीं करेगी। चक्की ने पूछा, गलती करने के लिए कितना समय चाहिए? चैंपन ने जवाब नहीं दिया। अगले दिन चक्की पूरब नहीं गई। चैंपन ने भी जोर नहीं दिया। उस रात को भी सूखी मछलियां लाने की बात थी, लेकिन इस बार चक्की ने विरोध किया, हमें वह नहीं चाहिए। चैंपन ने पूछा, क्यों? उस लड़के को क्यों धोखा दे रहे हो? किसने कहा है कि धोखा दे रहा हूँ? नहीं तो क्या उसका रुपया लौटा दोगे? चैंपन ने हाँ कह दिया।
करुतम्मा को लगा कि परी को बता देना चाहिए कि रुपया वापस नहीं मिलेगा। वह गुप्त रूप से ये बात उसे बता देने के मौके की ताक में रही, लेकिन मौका नहीं मिला। रात को परी कुछ बोरे ढोकर लाया और बिना किसी संकोच के चैम्पन ने सब उठाकर घर में रख लिए। परी से ये भी नहीं कहा कि कब उसका रुपया लौटा देगा। करुतम्मा को लगा कि उसमें बाप के सामने भी बोलने की हिम्मत है। उसने माँ को ही इसमें ज़्यादा कसूरवार समझा। करुतम्मा को लगा कि सब दिन के लिए झुका देने वाला भार उठा लिया है।